आप देख रहे हैं नेशन लाइप हर पल आपके साथ हर्याना की कुरुशेत्र से एक अजीबो गरीब घटना सामने आई है या एक चाई विक्रेता पर 50 करोड का लोन लेने के दावे ने उसके होश उड़ा दिये है आपको बता देए कि कुरुशेत्र में एक चाई विक्रेता राजकुमार का दावा है कि बिना करज लिये ही बैंक ने उस पर 50 करोड रुपे लोन होने का दावा कर दिया है राजकुमार का कहना है कि मेरी वित्तेस्तिती COVID-19 के कारण गंभीर है इसलिए मैंने एक लोन के लिए आवेदन किया था लेकिन बैंक ने ये कहते हुए आश्विकार कर दिया कि मेरे पास पहले से ही 50 करोड रुपे का करज है उसका कहना है कि पता नहीं है कैसे संभव है लेकिन सभी हैरान है कि एक चाई विक्रेता पर इतना अधिक लोन कैसे हो सकता है बता दें कि करोणा के चलते गरीब मजदूर वर्ग अपनी जमापूंजी खतम होने के बाद अपने घरों को लोटे तो कईोंने करज लेकर अपनी जिंदगी काटी है ऐसे में एक चाई विक्रेता पर अचानक ये करज मुसीबत बन गया है हाला कि इस करज के सही या गलत होने का पता भी लगाया जा रहा है कर्जा माली जे मेरे उपर हो गया क्योंब हम रोज कमाते हैं रोज खाते हैं पिछे कुछ बजता खास नहीं है तो इस कर्जे को पूरा करने लिए मैं सुच्चा किसी ऐसे पैसे उधारे लिये जाए तो आम आदमी से पैसे उधारे मिले नहीं इसके वभैस से मैं प्रेवेट बंक में गया तो उन्होंने लोन भारम मेरा ले लिया एक दो बंदी का और लिया गाओं में से पडौस के बंदे गा तो तीन-चार दिन बाद मेरा रजेक्त हो गया भारम और उनका पास हो गया मेरे उपपर काफी सारे लोन पहले ही पेंडिंग है, इसलिए मेरे लोन नहीं हो सकता। तो जबकि मेरे सिरफ कोई लोन नहीं है, एक विकान का लिमिट का लोन चल रहा है, बीसे के जार का। जो मैं यह मिच्त और पर किस्टें जैसे होती है, जो मैं कराते रहता हूं। मेरे द्वारा नहीं लिए गए हैं, मेरे नाम के अलग अलग लोगों के हैं, जो पता नहीं कैसे मेरे नाम जुड़ गए हैं।